Madhya Pradesh पर लगातार कर्ज का बोझ बढ़ता जा रहा है। चुनाव के दौरान दी गई मोदी की गारंटी प्रदेश की जनता को बहुत महंगी पड़ रही है। एमपी की नई नवेली मोहन सरकार को प्रदेश चलाने के लिए रोजाना दो सौ करोड़ रुपए का कर्ज लेना पड़ रहा है। जी हां, रोजाना दो सौ करोड़ रुपए का कर्ज लेना पड़ रहा है, वो भी मोदी की गारंटी पूरी करने के लिए। प्रदेश की माली हालत लगातार खस्ता होती जा रही है। पुरानी योजनाओं के संचालन और संकल्प पत्र की घोषणाएं कर्ज के सहारे ही पूरी हो रही है। मोदी की गारंटी का प्रदेश पर कितना असर पड़ रहा है, आइए आपको दिखाते हैं हमारे विशेष संवाददाता अरुण तिवारी की इस खबर में।
मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि लाडली लक्ष्मी कन्यादान योजना या हमारी लाडली लक्ष्मी बहनें, मुझे इस सरकार बनने के साथ अभी अभी चिल्लाने लगे थे भाई बहन कि पैसा नहीं है, एक ही बार सरकार बनाई है, आगे कहां से लाओगे? हमने कहा पैसा भी है और योजना भी चलेगी, कोई योजना बंद नहीं होगी। ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। हमने सबने लगातार प्रबंधन किए, कोई योजना बंद नहीं होगी।
मुख्यमंत्री mohan yadav ने आज बालाघाट की सभा में कहा कि प्रदेश में पैसों का कोई संकट नहीं है और सारी योजनाएं चलेंगी। इतना ही नहीं, इस बार लाडली बहनों को दस तारीख की जगह एक तारीख को ही पैसे मिल जाएंगे। bjp ने जब संकल्प पत्र जारी किया था तो उसे मोदी की गारंटी नाम दिया गया था। यही वजह है कि प्रदेश सरकार को न सिर्फ पुरानी योजनाएं चलानी है बल्कि संकल्प पत्र की योजनाओं को भी लागू करना है। mohan yadav जनसभा में इसी मोदी की गारंटी की बात करते हैं, लेकिन मोदी की ये गारंटी प्रदेश को बहुत महंगी पड़ रही है। प्रदेश की हालत खस्ता है और कर्ज का बोझ लगातार बढ़ता जा रहा है। प्रदेश को चलाने के लिए दो महीने पुरानी मोहन सरकार रोजाना दो सौ करोड़ का कर्ज ले रही है। इन दो महीनों में मोहन सरकार साढ़े बारह हजार करोड़ का कर्ज ले चुकी है, यानी रोजाना करीब दो सौ करोड़ रुपए।
भारतीय जनता पार्टी और मोदी की गारंटी और योजनाओं के बात कांग्रेस न करे तो अच्छा है। हमें मालूम है कि हम जो वादा करते हैं वो पूरा करते हैं, तभी जनता हमको चुनती है।
हाल ही में सरकार ने पांच हजार करोड़ का कर्ज फिर से ले लिया है, लेकिन लोकसभा चुनाव के मुहाने पर खड़ी bjp इससे बेफिक्र है। वहीं कांग्रेस ने सरकार की इस हालत पर निशाना साधा है। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने सवाल उठाया कि आखिर इतने कर्ज का पैसा खर्च कहां हो रहा है और दिखाई क्यों नहीं देता। जीतू ने कहा कि सरकार के पास संकल्प पत्र पूरा करने का भी पैसा नहीं है। यही वजह है कि किसानों को गेहूं का सत्ताईस सौ रुपए और धान का इकतीस सौ रुपए नहीं मिल पा रहा है। bjp ने ये झूठी गारंटी दी और उस गारंटी पर सरकार बनाई।
पिछले एक साल में अट्ठाईस हजार करोड़ रुपया शिवराज जी ने कर्ज लिया था, उनकी सरकार ने लिया था। दो महीने में पंद्रह हजार करोड़ रुपए का कर्जा आदरणीय शिवराज सिंह, हमारे आदरणीय मोहन भैया ने ले लिए, mohan yadav जी ने ले लिए। एक दिमाग में स्वतः आती है बात कि उन्नीस साल झूठ और बेरोजगारी के मामा थे, दो महीने कर्ज और क्राइम के काका है।
प्रदेश के ऊपर कर्ज साढ़े तीन लाख करोड़ से ऊपर पहुंच गया है। इस कर्ज का ब्याज चुकाने के लिए ही मोहन सरकार बारह हजार करोड़ का कर्ज फिर से लेने वाली है। bjp सरकार ने पिछले एक साल में ही पैंतीस हजार करोड़ से ज्यादा का कर्ज लिया। मोदी की गारंटी का असर आम जनता पर पड़ रहा है, जो लगातार कर्ज में दबता जा रहा है।
तो देखा आपने कैसे मोदी की गारंटी से madhya pradesh में कर्ज बढ़ रहा है। इस गारंटी को पूरा करने के लिए सरकार प्रतिदिन दो सौ करोड़ रुपए का कर्ज ले रही है। दो सौ करोड़ रुपए प्रतिदिन के कर्ज में madhya pradesh सरकार है।